Hello everybody, welcome to Magnet Brains, मैं हूँ Anisha, आपकी अपनी English Educator और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ Class 11 की जो आपकी English Elective Book है याने Woven Words उसका Chapter No. 5, Papachi's Moth तो अजीब सा नाम है ना Papachi's Moth, तो पहले इस टाइटल का मीनिंग समझते हैं कि क्या होता है मौत क्या होता है, यह जो पिक्चर आप मेरे Left Hand Side पर देख रहे हैं यह जो स्पीशी है, एक छोड़ी सी तितली की स्पीशी है, इसको हम कहते हैं Moth यह एक इंसेक्ट है, इसको कीडा बोलते है Papachi, Papachi का मतलब होता है Grandfather याने दादाजी और ममाची भी आएगी चाप्टर में तो ममाची याने Grandmother तो Papachi का मौत Papachi ने एक मौत डिस्कवर किया था, उसके बारे में यह पूरा चाप्टर है तो theme समझ लेते हैं और एक overview ले लेते हैं कि चाप्टर में है क्या Basically यह जो चाप्टर है, वो Papachi के उपर है Papachi Grandfather है, उनकी वाइफ ममाची है इन लोगों ने अपने Original Names के यह Nick Names रख लिए है Papachi ममाची क्यों? क्योंकि यह जो स्टोरी है, यह Independence यहाने आजादी के पहले की है और उस वक्त लोग अपने जो Names हैं, वो थोड़े English टाइप के रख लेते थे ताकि Britishers उनके नाम easily pronounce कर पाएं यह Papachi जो है, Binan, John, Ipe, इनका Original Name था और इनकी जो वाइफ है ममाची इनका Original Name था Soshamma इनके दो बच्चे थे, एक थाचाको और दूसरी अम्मू अब जो Papachi यह वो एक Entomologist थे याने a person who studies about insects, एक ऐसा इंसान जो कीट विशेश अग्या होता है कीडे मकोडों के बारे में पढ़ता है तो suddenly एक दिन जो यह Papachi है, यह अपनी drink एक alcohol drink पी रहे था और उसमें suddenly कोई मौत आके गिर गई इन्होंने निकाला और उसको अपनी lab में जहां पर वो job करते थे वहां पर लेकर गए, पूसा institute में इदर उदर लेकर गए कि भाई देखो क्या है तो वहां पर 6 महीने तक उन्होंने वेट किया और फिर बोला कि यह तो कोई normal species की, normal जाती की मौत है और पहले यह आ चुकी है, पपाची बहुत जादा दुखी हो गए कि अरे ठीक है भाई चलो उसके बाद उनका retirement हो गया, retirement के बाद उनको 12 साल बात पता चलता है कि पपाची ने जो वह मौत इंट्रिद्यूस किया था जो डिस्कवर किया था वह original था याने इस से पहले कभी भी इस मौत की बारे में किसी ने नहीं पढ़ा था और जब पपाची के मौत को, जबी भी कोई इंसान किसी चीज की discovery आविशकार करता है, invention करता है तो उस चीज को उस इंसान के नाम से जानते कि हाँ उस particular इंसान ने ये चीज डिस्कवर करी थी लेकिन पपाची को इस बात का बहुत दुख था कि उनके discover करे हुए मौत को, इस इंसेक्ट को उनका नाम नहीं दिया गया जबकि उनके low position में कोई जो वहां director काम करता था, उसका नाम दे दिया गया क्योंकि 12 साल हो चुके थे, पपाची कपके retire हो चुके थे अपने workplace से और अब वो claim भी नहीं कर सकते थे इस वाज़े से बहुत frustrated रहते थे और अपनी wife ममाची को बहुत मारते भी थे अपने बच्चों को बताती है कि ममाची को कोई love नहीं था पपाची से लेकिन बस उनको habit एक आदत हो गई थी अपने husband की रहते हैं तो बहुत छोटी सी स्वीट सी स्टोरी है आईए डीटेल में पढ़ते हैं और उससे पहले हम author की बार में पढ़ेंगे जिन्होंने ये पूरी chapter लिखा है आरुन दत्ती रॉय the picture which you could see on my left hand side यह इस chapter की कौन है author है इन्होंने लिखिए 1961 में इनका birth हुआ था an architect by training इन्होंने training लिए आर्किटेक्टरी में और ये एक architect है training में is a novelist and screenwriter और एक novelist भी है याने novels लिखती है और screenwriter भी है इनकी जो first novel थी the god of small things from which this extract has been selected is a winner of the 1997 Booker Prize a prestigious literary award तो यह जो chapter आज हम पढ़ने वाले है यह एक बड़ा सा बड़ी सी novel है जिसका नाम है the god of small things उसमें से छोटा सा portion निकाला गया और हम यह पढ़ रहे है it's a just small part of this big book और इस book को 1997 का Booker Prize भी मिल चुका है जो की literary award है और बहुत prestigious बहुत respected award माना जाता है now she lives in New Delhi and is an activist अब Arundhati Roy कहां रहती है New Delhi में रहती है और एक activist है activist वो अंसान होता है जो politically कही न कही politics में involved रहता है और वो society में कुछ positive change लाने की हर बार कुछ न कुछ कोशिश करता हुरी काफी active है इस चीज में तो अभी activist है New Delhi में ओके now let's start with the deep explanation of the chapter Mamachi had started making pickles commercially soon after Papachi retired from government service in New Delhi and came to live in M&M तो अब story यहां से start हो रही है कि Papachi जब entomologist जहां पर job करते थे वहां से उनको क्या मिल गई है retirement मिल गई याने वो retire हो गए है तो अब क्या करें घर में साधन क्या होए पैसे का तो Mamachi ने क्या start कर दिया उनकी wife ने pickles का commercially start कर दिया याने अचार बनाने का जो business है Mamachi ने start करा दिया और आप बो लोग कहां रहने आ गए है M&M में रहने आ गए है ये एक जगा है केरिला में The Koteam Bible Society was having a fair and ours Mamachi to make some of our famous banana jam and tender mango pickle अब एक बहुत बड़ी society थी वहाँ पे जिसका नाम था Koteam Bible Society उनका कोई fair कोई मेला लगने वाला था उन्होंने Mamachi को अचार का order दिया था कि आप अपना famous जो banana jam और tender mango pickle है याने जो केरियों का tender याने खटी केरियों का जो ये अचार है उसका order दिया था कि आप हमको बना के भेजो It sold quickly and Mamachi found that she had no more orders than she could cope with ये order बहुत जल्दी से बिग गया और Mamachi ने जल्दी से जिससे notice किया कि अब मेरे पास तो orders आते ही जा रहे हो इतने orders आ रहे है कि अब मैं cope with नहीं हो पारे हू याने orders आ रहे है और मैं orders फुल्फिल नहीं कर पारे हू इतना काम आ गया था Mamachi के इस delicious pickles के orders पे thrilled with her success she decided to persist with the pickles and jam and soon found herself busy all year round persist का मतलब to continue याने इसी को मैं continue करूँगी तो अपनी success से thrill हो गई थी काफी वो excited हो गई थी और उन्होंने decide किया कि मैं जो ही अचार और jam बनाने का business है इसी को ही continue करूँगी और इस वज़े से वो साल बर busy रहती थी पपाची for his part was having trouble coping with the ignominy of retirement अब इस point of time पे पपाची क्या है retired है उनके पास कोई काम वाम नहीं है तो वो cope up नहीं कर पा रहे थे याने इस अपने retirement के बार deal नहीं कर पा रहे थे कि मतलब लोगों के फामने उनको शरम आ रही थी ignominy याने public shame public के सामने shame आना तो ममाची क्योंकि बहुत business कर रही थी उनके पास साल बर बहुत काम था लेकिन पपाची इस point of time पे retire हो गए थे तो उनको बहुत शरम आ रही थी कि मैं retire हूँ कोई काम नहीं मेरी बीवी तो बढ़िया कमा रही है तो इस चीज से वो cope up नहीं कर पा रहे थे याने इस चीज से वो deal नहीं कर पा रहे थे अब जो पाची है वो ममाची से 17 साल बड़े थे 17 बड़े थे और सून उन्होंने रहे मैं तो बूड़ा दिखने लगा हूँ मेरी वाइफ तो अभी भी अपने प्राइम में अभी जवान है बहुत शीज लुकिंग वेरी यांग अंप्रिटी तो ये सारी चीज से कही ने कही पाची को अंदर ही अंदर खाती थी तो ममाची है अद कॉनिकल को निया उस अन वस अलरी प्रैकिली ब्लाइब पाची बॉड नोट help with the pickle making because he did not consider pickle making a suitable job for a high ranking ex-government official conical corneas क्या होता है an eye disease occurs when your cornea thins and bulges outward into a cone shape causing blurred vision तो conical corneas एक आँखों की बिमारी होती है इस तरीके से जिसमें ये जो आगे की परत है ये बहार की तरफ आ जाती है और पतली हो जाती है जो cornea है और आपका ऐसा conical shape कौन जैसा shape बन जाते क्योंकि आँख का आगे का जो cornea होता है पतलाओ के बाहर की तरफ उभर जाता है और इससे क्या होता है इससे आपकी जो vision जो नजर होती ही बहुत दुंदली हो जाती है आपको clearly नहीं दिखता तो ममाची को ये conical corneas हो गया था और वह practically blind थी है उनको बहुत कम दिखता था लेकिन फिर भी अचार वह बनाती थी ये बात पता होने के बावाजूद भी पपाची कभी भी अपनी वाइफ की help नहीं करते थे क्योंकि उनको लगता था जब मैं job करता था तो मैं तो बहुत high ranking ex government का government का official रह चुका हूं मैं और मैं ये सब अचार वचार नहीं बनाऊंगा अपनी वाइफ के साथ मिल कोई बहुत low चीजे low grade type की चीजे लगती तो he used to never help his wife he had always been a jealous man so he greatly resented the attention his wife was suddenly getting resented का मतलब क्या होता है feel bitterness अपने मन में कड़वाहट feel करना तो जो पपाची है वो हमेशे से एक जलको कड़े इंसान थे jealous man थे और क्योंकि उनकी wife को suddenly इतनी famous हो गई थी उनकी orders इतनी जा रहे थे अचार के और हर कोई उनको बोल रहा था आपके अचार बहुत अच्छा है और वो इतनी जादा the sullen circles around mounds of red chillies and freshly powdered yellow turmeric watching mamachi supervise the buying the weighing the salting and drying of limes and tender mangoes तो अब compound याने वो जगा बीचो बीच जहां पर क्या होता था अचार की धेरियां पड़ी रहती थी सूखने के लिए रहता था अचार मिर्ची पावडर सब मसाले रहते थे अचार के समन तो पापाची वहां पर स्लाउच करते थे याने मूव इन लेजी डूपिंग वे याने ऐसे ऐसे लेजी होके उदर इर्द गिर्द घूमते थे और देखते थे कि और इम्माटिक्यूलेटली याने इन पॉफेटली नीट एंड क्लीन मैनर भले ही पापची रिटायर हो गए थे लेकिन अब भी वह अपने टेलर्ड सूट्स बहुत क्लीन अच्छे से प्रेस कर हुए सूट अभी भी पहनते थे हर टाइम चाहे कित्ती गर्मियों जैसे वह इस एरिया में जहां पे सभी मिर्ची विर्ची सब सूखने के लिए रहती थी अचार के लिए वहां पे वो सब स्लाउच करते थे और गोल गुमते चक्कर लगाते थे और देखते थे की कैसे ममाची सूपरवाइस कर रही है सब चीजों पर ध्यान डेरी उनके अंडर जो का कि उनके बिसनस में कैसे खरीद रही अचार के सामान कैसे नाब तोल करी कि इतना वेट का डबा ओन अची अचार का सॉल्टिंग कैसे नमक लगा रहे है प्रॉपर ली की कैसे अचार में नमक जाद है ड्राइंग कौन से अचार को सुखाने के लिए रखना है लाइन याने हरी केरियां जो होती है सब चीजों को पापाची बहुत अच्छे से दिखते थे कि ममा ची कैसे पूरा मैनेज कर रही है अब क्योंकि पापाची के अंदर दो इंसेक्योरिटी थी कि एक वो बूड़े हो रहे हैं और दूसरे वो रेटायर होगा उनके पास कोई काम नहीं तो उनको जेलिस होती थे अपनी वाइफ से जो अब भी यंग दिख रही हो जिसके पास बहुत काम है तो वो इस बिटरनेस इस कड़वाहाट की वज़े से ब्राजवेज याने इस तरीके के फ्लावर वेज से हर रात अपनी वाइफ को मारते थे और यह जो मार पिटाई थी यह नई नई थी उनके लिए कुछ सालों से पापाची इसी तरीके से अपनी वाइफ को मारते आ रहे थे ऐसे ब्राजवेस से नया सरफ क्या था? सरफ फ्रिक्वेंसी नहीं थी याने पहले थोड़ा कम मारते थे अब जादा मारने लगे बस यही फर्क था और कुछ नया नहीं था अब जब माची यह वह बहुत अची वाइलिन प्लेयर थी तो एक दन गुस्से में आके पापाची ने माची के वाइलिन का बो तोड़ दिया यह वाइलिन होता है यह जो स्टिक होती ही जिससे वाइलिन बज़ाते इसको बोलते है बो तो पापाची ने उनका ये बहुत थोड़के रिवर में नदी में फेग दिया कि कोई ज़रत नी वाइलन मगरें बजाने की इतना जादा वो जैलिस फील करते थे अपनी वाइफ से अब चाको कौन है? चाको बेटा है पापाची और मामाची का वो कहाँ पढ़ता था? ऑक्सवर्ड में पढ़ता था ऑक्सवर्ड कहा है? यूके में याने उनाइट किंडम में फिर एक दिन उनका बेटा समर वेकेशन में ऑक्सवर्ड से घर पर आया गर्मियों की चुटियों में और अब वो एक बहुत बड़ा आदमी बन गया है बिग मैन हो गया है काफी फेमस इन दोस देश ट्रोंग और काफी स्ट्रोंग भी है फ्रॉम रोइफ। बैलियल और वो कहाँ से आया था? बैलियल से बैलियल किया है? और College of Oxford University तो Oxford University एक बहुत बड़ी उनिवरसिटी है जह अंदर अलग-अलग छुड़ी-छुड़ी Colleges है तो वहाँ पर जो Balliol College है Oxford University में वो वहाँ से आया था चाको A week after he arrived, he found Papachi beating Mamachi industry और जब चाको को एक हफता हो गया था घर आया हुए तो उसने एक हफते बाद देखा कि मेरे फादर, मेरी मदर को याने Papachi, Mamachi को मार रहे है Study में आने की study room जो था उनका चाको strode into the room, caught Papachi's waist hand and twisted his around his back strode का मतलब क्यों होता है? Walk with long steps, जल्दी-जल्दी लंबे-लंबे steps जब आप चलते हो तो उसको strode कहते है तो जैसे ही देखा चाको ने की मेरे फादर अपनी मदर को मार रहे वो study room में लंबे-लंबे steps जाके walk करके गया उसने अपने फादर का हाथ जिसमें उन्होंने जिसमें वो flower ways पकड़ा हुआ था उस पूरे हाथ को पीछे जोर से घुमा के मोड दिया और बहुत ट्विस्ट कर दिया अपने फादर का हैंड और क्या बोला? I never want this to happen again he told his father ever तो कहता है मैं नहीं चाहता कि ये चीज दुबारा फिर से हो ever याने कभी नहीं हो याने तुम मेरी मा को नहीं मारोगे तो पापाची साट इन वेरांड़ा और उसके बाद पूरा दिन पापाची अपने घर का जो वेरांड़ा होता है वहाँ पे बैठे रहे और स्टोनी ली स्टोनी ली का मतलब क्या होता है? विदाउट एनी इमोशन तो उन्होंने बिना किसी मोशन का ऐसे यासे वह सामने जो ओर्नामेंटल गार्डन था ओर्नामेंटल का मतलब उता है डेकोरेटिव उनके घर के सामने एक उनका घर का गार्डन था जो काफी डेकोरेटिव रहता था बस वहाँ पे ऐसे बैठे रहे stonily बिना किसी motion के चुपचा बस उस decorative garden को देखते रहे और कोचु मारिया जो उनकी कौन थी care taker थी घर की वो क्या लेकर आई जब खाना लेकर आई तो उसको भी उन्होंने इग्णोर कर दिया खाना नहीं खाया late at night he went into the study and brought out his favorite mahogany rocking chair who put it down in the middle of the driveway and smashed it into little bits with a plumber's monkey wrench और बहुत देर जब उनका दिमाग बहुत खराब हो गया तो वह उसी study room में गए जहां उनकी महागनी चेर थी महागनी एक तरीकी का पेड़ होता है जिससे ऐसे furniture बनता है तो उन्होंने अपनी चेर लेके आए बहार ड्राइब वे याने जहां पर उनकी गाड़ियां पाक होती थी वहां लेके आए और प्लंबर का monkey ranch याने इस तरीकी का जो औजार जो एक प्लंबर यूज करता है इससे उन्होंने पूरी चेर को तोड़ तोड़ के छोटे-छोटे तुकड़ों में कर दिया गुस्से में he left it there in the moonlight a heap of varnished wicker and splintered wood varnished याने कोई चीज जो glossy होती है जो चमकीली होती है wicker का मतलब क्यों होता है small twigs used to make furniture and basket तो ये जो महागेनी चेर तोड़ी थी वो glossy थी और wicker याने छोटे-छोटे लकड़ी के पीसे से बनाई गई थी तो बस जो पूरी तूटी-पूटी चेर थी पापाची ने वहाई moonlight में याने अंधेरे में चोड़के आ गए और वहाँ पर heap एक धेरी खटा हो गई थी ऐसे glossy वाले छोटे-छोटे लकड़ी के पीसेस की उस महागेनी चेर की और स्प्लिंटर्ड वोड याने पूरा लकड़ी वहाँ पर बिखरी हुई पड़ी रही he never touched mamachi again और उस दिन के बाद से उन्होंने mamachi को कभी नी चुआ यहने कभी नहीं मारा कभी भी उन्होंने हात नी उठाय अपनी वाइफ पे but he never spoke to a reader as long as he lived कभी मारा नहीं लेकिन जब तक वो जिन्दा थे तब तक उन्होंने अपनी वाइफ से कभी बात नहीं करी never हाथ नी उठाया लेकिन मारा भी नहीं कभी जब तक जिन्दा थे तब तक एक शब दूने अपनी वाइफ से बात नहीं करी when he needed anything he used kochumaria और baby kochama as intermediaries जब भी उनको कुछ चाहिए रहता था अपनी वाइफ से तो वो kochumaria से बोलते थे जो उनकी caretaker थी या baby kochama से बोलते थे ये कौन थी ये पापाची की sister थी तो अपनी बहन से और caretaker से बोलते थे intermediaries यनको middleman बना के रखा था इनकी through अपनी वाइफ से बात करते थे directly कभी बात नहीं करते थे अब पाची क्या कर रहे है नेक्स लेवल बिल्कुल टोटल सांस बहु को बदनाम है लेकिन या पाची भी कम नहीं पाची क्या करते थे जब भी evening में शाम के समय जब भी उनको लगता था कि कोई visitors को गर पे आने वाले तो उस वक्त अपनी शर्ट के बटन लेके सिव याना सुलाई कर से लाई विलाई करने बैट जाते थे और कौन से बटन जो कभी तूटते भी नहीं जबरदस्टी उनको से लाई करते थे ताकि visitors और गेस्ट आए तो उनको लगे कि ममाची तो अपने हस्बंड की को निग्लेक्ट कर रही है उसके केर नहीं कर रही है अपने हस्बंड की और बहुत बिकार लेडी है ऐसा दिखाने के लिए वह यह सब हरकते करते थे पापाची अब यह लोग कहां रहते थे एमनेम नाम की जगह पर रहते थे जहां पर जो वॉकिंग वाइफ थी याने जो लेडीज वॉकिंग है काम करती है उनका व्यू लोगों के माइंड में उन लड़ लेडीज के बारे में व्यू अच्छा नहीं है कि वह अपने हस्बंड की हेल् लगती है टेक केर नहीं करती तो जो पापाची है वो कई हद तक सक्सेस्फुल हो गए थे लोगों के सामने ये दर्शाने में कि मेरी बीवी तो वोकिंगे पूरे टाइम अचार वचार बनाती है और शी नेवर हेल्प्स मी अपने हस्बंड की कोई हेल्प नहीं करती ना उ इंग्लिश मैन इन मुनार अब पापची ने क्या किया पापची ने मुनार मुनार किया है अहिल स्टेशन के कारिळा में एक पहाड़ी लाका है वहां से एक इक। से इंडिपेंडेंस से पहले की कहानी है तो ब्रिटिश थे तो उन्होंने मुनार नाम की जगा से एक पुराने Englishman से ब्लू कलर की एक प्लाइमाउ थी एक कार खरीद ली थी पापाजी ने उस ताइम पर तो पापाची में बहुत ज़ादा इस कार से गूमने लगे और काफी फैमिलियर हो गए थे काफी जगाओं को जानने लगे थे क्योंकि अब वो इस कार से गूमने लगे थे कोस्टिंग क्या होता है यूश्विली जब हम धलान पे होते तो लोग गाड़ी बंद कर देते पेट्रोल बचाने के लिए गाड़ी खुच चलती है तो कई बार इस तरीके की कोस्टिंग भी करते थे नारो रोडस पे पापाची अपनी बड़ी सी कार में जो अब पापाची बाहर से तो बहुत elegant लगते थे ये कार बाहर से बढ़ी है बढ़िया elegant लगती थी लेकिन क्योंकि पापाची रेटाइमेंट के बाद भी वो थ्री पीस कोट हमेशा पहने रहते थे sweating freely inside his woolen clothes वो इस तरीके के woolen clothes जो पहनते थे थ्री पीस सूट उनके अंदर पूरे पसीने से भढ़ जाते थे लेकिन फिर भी उतारते नहीं थे उनको तो हमेशा tip-top रहना पसंद था अब ये जो कार थी प्लाइमाउथ इसमें वो ना अपनी वाइफ ममाची को ना अपने family member के किसी भी member को ना touch करना तो दूर की बाद बैटना तो दूर की बाद touch भी नी करने देते थे और ये जो प्लाइमाउथ है वो पापाची का revenge था याने बदला था कि अपने बेटे से कि भाई तुमने मेरा heart twist किया ये किया तो मैं तुमारी मां से कभी बात नी करूँगा और देखो मैं तो कार में घुमूँगा और तुम लोगों को touch भी नी करने दूँगा अपनी कार को तो एक तरीके से ये कार उनके लिए revenge थी बदला थी अपनी wife और अपने बच्चों से पपाची had been an imperial entomologist at the Pusa Institute अब story flashback में जाती है बताते है कि पपाची retirement से पहले क्या करते थे वो पढ़ेंगे तो पपाची एक imperial entomologist थे imperial का मतलब क्योंता है belonging to a system of weighing and measuring जो जो इंसान नापतॉल करना measure करने के system में और entomologist मैं आपको बताई दिया था a person who studies about insects तो पपाची क्या थे पपाची एक entomologist थे जो कीट विशचक गया जिसको हम कहते है मौत के बारे में और इंसेक्स के बारे में पढ़ते थे वो पूसा इंस्टिउट पूसा इंस्टिउट डेली के पास में इंस्टिउट है वहाँ पर एक इंसेक्स होते हैं का वेट करते हैं को मेजर करते हैं कितना वेट है कितने ग्राम के ओल इस तिंग्स का यह काम था पापाची का अफ्टर इंडिपेंडन्स में दर ब्रितिश एफ इस डेजिएट उस जिएट बाइंडिपेंडंस मिली और बुरिटिश चले गए उस दिन पे वो जो director की जो rank होती है उसी equal rank पे वो थे और उस rank पे उनका retirement हुआ तो बहुत अच्छी high ranking position पे उनका retirement हुआ था His life's greatest setback was not having had the moth that he had discovered named after him Setback का मतलब क्या होता है? problem या कोई difficulty तो पापाची की life की सबसे बड़ी problem यही थी कि उन्होंने मौत एक कीड़ा discover किया था और बाद में इस कीड़े को बहुत अच्छा और नया माना गया लेकिन इसको पापाची का नाम नहीं दिया गया और यहीं उनकी life की सबसे बड़ी दिक्कत थी कि मेरी discover की गई चीज को मेर नाम नहीं दिया गया अब बता रहे हैं कि कैसे उनको यह मौत मिली इट फैल इंटु इस ड्रिंक इठ याने कौन यहीं मौत मौत ओड़ते ओड़ते जो है पापाची की ड्रिंक तो आलकोहल का जो शराब पी रहे तो उसकी ड्रिंक में गिर गई इवनिंग में वाइल ही व यह मौत आके उनके ड्रिंक में गिर गई अजी पिक्ट अउटी नोट इस अन्युच्वली डेंस दॉर्सल टॉफ्ट डॉर्शल का मतलब क्या होता है अपर साइड ऑफ इन्सेक्ट जो तितली के ऊपर साइड जो उपर के साइड होते इसके पंक उसको डॉर्षल कहते है औ यसी पापाची ने उसको निकाला अपने डिंक में से उन्होंने देखा की अजीब हो गरीब जो उसके टफ्ट हैं वह काफी डॉर्सल हैं मोते हैं ठिक हैं ऐसे पापाची ने पहले कभी नहीं देखे थे और अगले दिन उन्होंने क्या किया उसको बाहर धूप में रग दिया क्योंकि वह एलकोहल में गिर गई थी अब उसको पूरा स्टडी करने के लिए वह एलकोहल उसमें से निकलना जरूरी है तो उन्होंने अगले दिन उसको धूप में रग दिया कुछ घंटों के लिए ताकि वह एलकोहल जो पूरी शराब चली गई है उसके अंदर वह पूरी एवापरेट हो जाए याने की उड़ जाए निकल है तो अगले ही दिन उन्होंने पहली ट्रेन ली और वापिस वो डेली गए तो टैक्सोनॉमिक अटेंशन एंडी होप्ट फेम टैक्सोनॉमिक क्या होता है अफिल्ड ऑफ साइंस कंसर्ण विथ और्गानिजम्स साइंस के वह ग्रूप जो और्गानिजम्स और कीडों से र तो मुझे अटेंशन मिलेगा और मुझे फेम मिलेगी यानि मैं फेमस हो जाओंगा अफर six unbearable months of anxiety to papachi's intense disappointment he was told that his moth had finally been identified as a slightly unusual race of well-known species that belonged to the tropical family Limentrydee Limentrydee का मतलब क्या होता है a species of moth family यह जो मौत ही कीड़े की जो family उसी की कोई जीव जन्तू अब छे माहिने तक पापाची ने जब यह मौत दिया taxonomy group वालों को कि आप देखो कि मैंने क्या डूंड़ा है छे माहिने तक वो रुके रहे उस बीचमन को इतनी anxiety इतनी worry इतनी tension हुई कि पता नी क्या हुआ पता नी क्या और छे माहिने बाद taxonomy वाले लोग उसके experiment करके बोलते है पापाची को कि यह कोई अलग से कोई नई हो गए और लिमें ट्रीडे जो होता है वो यह इस तरीके का होता है इसको पर आप देख सकते हो इसका हैरी स्ट्रॉक्चर है अब छे मैने तो ठीक है लेकिन जो सबसे बड़ा ब्लास्ट हुआ जो सबसे बड़ा दिमाग फटा पापाची जो पापाची की लाइफ में वह बारह साल बाद हुआ बारह साल बाद जो यह टैक्सोनॉमी वाले लोग थे वह री शफल हुए याने लोग चेंज हुए तब लेपिडॉप्टेरिस्ट्स याने परसुनों स्टेडीज अबॉट मॉट्स और बटरफ्लाइज वह लोग जो मॉ सी मौथ नहीं थी वह बहुत जीनियस हिटर्डव अन्नोन टू साइंज याने अंटिल नाव हिटर्डव मतलब अंटिल नाव साइंज को इसके बार में पता ही नहीं था यह कोई नई चीज थी वाकई में कोई डिस्कावरी थी तो बारह साल बाद उनको पता चला तो वह कि लेट पर इम तू अज़र्थ इस क्लेम तू दीजिकोवरी और अब वह एशा भी नहीं बोल सकते हिए कि मेरा नाम दो यह में को पैसे दो इसके बदले क्योंकि मैने इसकावरी करी कोई बहुत लेट हो गया था बारह साल हो चुके थे His moth was named after the acting director of the department of the entomology A junior officer whom papachi had always disliked तो वहाँ पे जब papachi 12 साल पहले काम करते थे तो उनका कोई junior officer था जो अब 12 साल बात काफी बड़ी acting director बन गया है उस department का तो क्योंकि अब वो director है तो उसी के नाम पर उस moth का नाम दे दिया कि हाँ इनों ने ये moth जो है discover किया और ये वही इंसान है जब 12 साल पहले भी papachi इसको कभी like नहीं करते थे नापसंद करते थे और papachi के moth को उसी director के moth का नाम दे दिया तो ये papachi के लिए बहुत tension और heart-breaking बात थी In the years to come, even though he had been ill-humored long before he discovered the moth Papachi's moth was held responsible for his black moods and sudden bouts of temper ill-humored का मतलब क्या होता है इल्यूमर का मतलब होता है badly make fun of someone जब किसी का बहुत बुरी तरीके से मजाग उड़ाया गया हो Bouts का मतलब क्यों होता है small instances of anger कभी-कभी थोड़ा सा गुस्सा आ गया कभी Papachi का बहुत मजाग भी बनाया गया था उसके कई साल पहले मौत के discover होने के कई साल पहले कई लोग उनके ऑफिस में उनका मजाग ऐसे उड़ाते रहते थे और यही रीजन है कि Papachi का आज की डेट में जो black moods हैं कभी भी mood swing हो जाता है गुस्सा आ रहा है अपनी wife को मार रहा है या sudden bouts of temper याने suddenly उनका anger गुस्सा निकल निकल के आ रहा है यही उसी का reason है कि मौत के discover होने के पहले उनका बहुत मजाग उड़ाया गया मौत discover होने के बाद उनके मौत को नहीं का नाम नहीं दिया गया तो यह सब उनके mood swings के reasons है it's pernicious ghost gray furry and unusually dense docile tufts haunted every house that he ever lived in pernicious का मतलब क्या होता है having a harmful effect तो जो मौत जो discover करी थी पापाची ने उसके ghost gray मतलब वो dangerous उसके gray color के जो उसकी body पे जो बाल थे जो fur थे और unusual याने पहले ना कभी देखी गए हुए जो dense dorsal dufts याने मोटे मोटे उपर की जो परत जो hair like structure से covered थी यह सारी चीजें जैसे haunt करती थी डराती थी पापाची को बार-बार जिस भी घर में वो जाके रहते थे उन्हेंने कई घर चेंज किये डेली गए फिर एमने माइद और और जहां भी वो रहते थे उनको लगता था वैसी मौत ओड रही है तो उनको असा लगता था कि यह भूत की तरह जैसे मेरे हमारी मा को मार रहे हमारे फादर इतने ज़्यादा मोट स्विंग्स हो रहे तो इस वज़े से यह mental sufferings पापाची उनके बच्चे और इन फार्ट उनके बच्चों के जो बच्चे उन्होंने भी सारी चीज़ें पापाची की लाइफ में देखी यहाने पापाची के पोते और पोतियों ने भी यह सारी चीज़ें देखी Until the day he died Even in the stifling M&M heat Every single day Papaji wore a well-pressed three-piece suit And his gold pocket watch So until the day he died याने अपनी आखरी सास तक जिस दिन मों मरे उस दिन तक Stifling Stifling का मतलब very hot and suffocating M&M जासे शहर की इतनी गरम मौसम में और इतनी धूप मले मौसम में हर दिन पापजी अपना अच्छे से प्रेस करा हुआ वो three-piece suit पहनते थे जैसे वो अपने office में अपने job में पहना करते थे और gold color के से pocket watch रखते थे यह सारी चीज़े वो करते थे क्योंकि वो भूली नहीं पा रहे थे अपना वो time और जब उन्होंने वो moth discover किया था की तरह चीज़ें ऐसे चलती थी अपने dressing table के पास में उनका एक छोटा सक को लोग में याने इतर रखा रहता था वहां पे एक silver brush भी रखा रहता था यह सारी चीज़ें उन्होंने अपनी रखी हुई थी अपने dressing table में और उसी के साथ एक picture एक शका हुए था जब वह काफी यंग हैं थैं उस जमाने को उन्हें ने फोटोग्राफ रखा हुए था जब उनके hair sled down इस तरीक से चिपके हुए रहती तो उस जमाने के वह फोटोग्राफ रखा हुए था उन्होंने और यह फोटोग्राफ कहा हुए था वियना- फोटोग्राफर के स्टूडियो में उन्हें क्लिक कर रहा था है फोटोग्राफर और यह तब की बात है जब विएना गए थे अपना six months के लिए डिप्लोमा कोर्स करने और जब उन्होंने यह कोर्स से क्वालिफाई किया उनको पूरी ट्रेनिंग मिल गई तब जाके उन्होंने इंपीरियल एंटोमोलोजिस्ट के लिए पोस्ट के लिए अपलाय किया था और उनको यह जॉब मिली थी तो इस सारे पुरानी बातें वह उनके दिमाग से निकली नहीं रही थी जस्ट बिकॉद इस मौथ की डिसकवरी का नाम उनक को वही मिली थी और ममाची वियना में क्या करती थी वाइलिन के लेसंस लेर्न करने आने वाइलिन सीखने आती थी लेसंस वर अबरपली डिसकंटीनियूर्वन ममाची इस टीचोर लॉंच की टिफिन थल मेड़ दे मिस्टेंग पापची दाइस वाइव इस एक्सेप्शनल लॉंच की टिफिन थल से वाइलिन सीखने आती थी और बिचारे लॉंच की टिफिन थल को नहीं पता था पापची का नेचर और उनोंने उनके हस्टेंड को बताया पापची को बताया कि आपकी वाइफ तो एक्सेप्शनली टालेंटेड है इनकी आवाज तो बहुर अच् में वो जैलेसी वाली भावना फिर से आ गई और उनने अबरब लिया ने सदेनली वाइलन की जो क्लासे से डिसकंटिन्यू कर लिया ने बंद करवा दी अपनी वाइफ की इसी वज़े से जब पहले एक बार उनों नहीं मारा था तो इस वाइलन का बो भी तोड़ दिया था क्योंकि उनके मन में वो जैलिसी थी कि मेरी वाइफ वाइलन भी बहुत अच्छा बजाती है राइट अब ममाची का एक सामिली आलबम था जिसमें वो फैमली की फोटोग्राफ पेस्ट करती थी याने चिपकाती थी और उसी में उन्हें इंडिन एक्स्पेस नियूस पेपर की क्लिपिंग भी चिपकाई थी जिसमें पापाची की डेथ की निउस आई थी और उसमें क्या लिखा था? जो किसके बेटे थे? लेट याने उनकी बिडेत हो गई उनके फादर की जौन आइप एमनेम के जिनके फादर को लोग पॉपिलरली पुन्यन कुंजू के नाम से जानते थे और जो पापाची उनको हाट अटाक आया और उन्होंने अपना दम तोड़ दिया कोटियम जेनरल हॉस्पिटल में पिछली रात और क्या लिखा था उसमें? ठीक नहीं रहती थी, उनकी हेल्थ ठीक नहीं रह रही थी और उनके साथ उनकी डेथ के टाइम और पूरें छे महिनों में कौन था? उनकी वाइफ सोशम्मा याने जिनका नाम था ममाची और उनके दो बच्चे जिनका नाम था चाको और अम्मू तो ये news छपी थी जो ममाची ने अपने family album में वो clipping news की चिपकाई थी At पपाची's funeral, जब पपाची का funeral हो रहा था, जब last की वो ceremonies हो रही थी ममाची cried and her contact lenses slid around in her eyes ममाची बहुत रोई, इतना रोई कि जो उनके आखों में lens लगे तो वो आशों से फिसल के बहार आ गए ममाची की बेटी है, उन्होंने अपनी उनकी दो ट्विन बच्चे थे याने दो जुडवा बच्चे थे उनको ये बताया कि ममाची इतना जाधा इसलिए रो रही है क्योंकि इसलिए नहीं रोरी कि वो पापाची को बहुत लव करती थी इसलिए रोरी है क्योंकि वो बहुत मारते थे अपनी वाइफ को she was used to having him slouching around the pickle factory and was used to being beaten from time to time क्योंकि ममाची को आदत हो गई थी कि pickle factory, अचार की factory में पापाची आके वाँ चक्कर लगाते थे, देखते थे, सब कैसा काम हो रहा है इन सब चीजों की ममाची को आदत हो गई थी और time to time अपने husband से मार खाने के उनको habit हो गई थी इसलिए वो रो रही हैं, अदर्वाइस उनको अंदर से पूछो तो अपने husband से कोई प्यार नहीं है Amu said that human beings were creatures of habit and it was amazing the kind of things they could get used to तो Amu ने अपने बच्चों को बताया कि human beings, जो हम इंसान है, हम ऐसे creatures हैं कि जो अपने आदत से, अपनी habits से मजबूर है और आप सोच नहीं सकते कि आपको किन amazing, किन अजीब अजीब चीजों के आदत लग सकती है ममा जी को तो मार खाने के आदत लगे, आप सोच भी नहीं सकते लोगों को और किन किन चीजों के habit लग जाती है You only had to look around you, Amu said, to see that beatings with brass waces were the least of them तो Amu अपने बच्चों को बोलती है कि आपको सरफ अपने आसपास देखने की जरूरत है और तुम देखो कि लोगों को किन किन अजीब वो गरीब चीजों के habit लगी हुई है, आदत लगी हुई है यह brass waces, यानि कि यह flower pot जो brass metal से बने हुए है इनसे beatings और मार खाने की जो आदत है यह तो बहुत least of them है, वह चोटी सी चीज है आसपास देखो इन इनसानों को किन अजीब अजीब चीजों की आदत लगी हुई है तो यहाँ पे हमारा chapter होता है, खतम and we come to the end of this session I hope आपको chapter बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा इसी chapter में अगली video जो में आपको बनाऊंगी आपके लिए वह होगी इस chapter की summary and question and answers claim अगर आपको YouTube पे हमारे videos clearly नहीं मिल रहे हैं तो आप website पर जाएए which is magnetbrains.com जैसी website पर जाएँगे आपको इस तरीकी का एक page मिलेगा यहाँ पर separately hornbill का option है और यहाँ snapshots book का option है for example आपको snapshots के videos देखने तो उस option पर click करें जैसे आप click करेंगे आपके सामने यह list of videos आजएगी for example मुझे chapter 1 देखना है तो मैं इस पर click करूँगी और जैसी मैं click करूँगी मेरा video आपके सामने play होना start हो जाएगा एक और good news है हमारे पास कि magnetbrains ने अपना Hindi channel start किया so do not forget to subscribe this channel and share it amongst your friends क्योंकि magnetbrains आपके लिए free of cost education provide कर रहा है and do not forget to like subscribe and share our YouTube channel तब तक लिए bye bye and take care